नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभी सेक और आज मैं बात करने जा रहा हूँ लेखक बाल मुकुन्द गुप्त द्वारा लिखी गई पार्ट जिसको सुषक है विदाई संभाशन इस पार्ट में लॉड करजन की अन्याय पूर्ण नीतियों से तरस्त भारतियों की व्यथा का वनन किया गया है साथ ही यह भी सपस्ट किया गया है कि किस प्रकार ब्रिटिश अधिकारी द्वारा किये गए विकासकारे और बनाई गई नीतिया इन सभी का उद्देश्य भारतिय संसाधनों का अधिक से अधिक दोहन कर उन्हें ब्रिटिशों के हित में उप्योग करना और भारत में ब्रिटिश राज की प्रात्मिक्ता को अस्थापित करना था। तो चलिए दोस्तू, सुरू से इस पार्ट को समझने की कुश्च करते हैं। लेकिन अब आपके जाने से लोग दुखी है, बीचडन का या समय पवित्र और कुमल होता है, यहा समय करुणा उत्पन करने वाला होता है, भारत में तो पशुपक्ची भी ऐसे समय में उदास हो जाते हैं। उसने चारा भी नहीं खाया। आने वाले शासकों को कोई परिशानी ना हो, लेकिन सब कुछ उलट गया, वे स्वयम बेचैन रहने लगे और देश में अशान्ती भी फैला दी। उनके अस्थान पर आने वाले शासकों को अब कितने समय तक परिशान रहना पड़ेगा, इसका अनुमान लगाना मुश्किल है। लिखक वैसराय को सम्बोदित करते हुए कहता है कि आपने स्वयम भी कष्ट सहे और जनता को भी कष्ट ही दिये। तो वह दुसरे इस देश के सभी धनी वैक्तियों ने पहले आपको सलाम किया और बाद में बातशाह के भाई को जुलूस में उनका हाथी, उनका आसन, छतर और चवर सबसे उचा और आगे था लेकिन इतनी प्रतिश्ठा के बावजूद उन्हें ब्रिटेन के एक सिना का अ किया ही साथी विलायत में बार बार इस्तिफा देने की धमकी के कारण उनका इस्तिफा स्विकार करके उन्हें नौकरी से भी निकाल दिया गया। इतने ही देश में उनके कहने पर एक फौजी अफसर निक्त नहीं हो सका। इसी वज़ा से उन्हें पद से इस्तिफा दिना पड़ा। आपकी दशर से वे स्वयम आस्चर चकित थे। यदि आप अपने कामों पर ध्यान दे तो आपने कभी भी प्रजा के हित की सोची ही नहीं। शासन करने का यह तरीका नहीं है। आपने हर काम अपने जित से पूरा किया। आपने कभी भी प्रजा को अपने सामने ही नहीं आने दिया। नादिर शाह ने भी आसिव जहा के द्वारा प्रार्तना करने पर कतले आम रोक दिया था। लेकिन आपने आठ करोड जनता की प्रार्तना पर बंगाल विभाजन रद करने का फैसला नहीं लिया। अब आपका जाना निस्चित है। आपकी बात ना मानने पर आप नौकरी चोड़ रहे है। लेकिन आपने प्रजा की कोई बात नहीं मानी तो वे कहां जाकर अपना दुख व्यक्त करे। आपकी जिद की वज़ा से इस देश की जनता और स्वयम आप भी भुगत रहे है। लेकिन यहां जनता यहां मानती है कि समय परिवर्तन शील है। सभी चीजो को तो देख ही नहीं सके। लेकिन कभी कभी वे इस देश की जिस अनपड जनता का नाम अपने मूँ से उचारित कर लिया करते थे वही अनपड प्रजा आज नर सुल्तान नाम के एक राजकुमार की महीमा का गीत गाती है। उस राजकुमार ने अपनी विपत्ती के दिन न पुर्वक प्रणाम किया था। भारत की जनता आज तक उस क्रितग्य राजकुमार को याद करती है। लेखक लौड करजन से पूछता है कि यदि वे विदाई संभाशन देंगे मतलब विदाई की बातचीत करेंगे तो क्या कहेंगे यही कि मैंने तुम्हारा शोषन करके एशो आराम से अपना जीवन जिया मैंने हर एक छण तुम्हारा अहित करने का प्रयास किया लेकिन अब सामर्त हिन होने के कारण कुछ नहीं कर सकता। फिर लेखक करजन से पूछता है कि क्या आप भारत के प्राचीन गौरव और यश को फिर से जगाने की कामना प्रकट कर सकते हैं लेखक को विश्वास है कि यदि करजन ने ऐसा किया तो यहां की जनता उनकी गलतियों को छमा कर देगी लेकिन लौड करजन में इतनी दयालूता नहीं है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेर करके आप हमारा आत्म विश्वास बहा सकते हैं और हमारे चैन को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद